दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसी वेबसाइट बताने वाला हूं जिससे कि आप फिरी में HD क्वालिटी के PNGs डाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं अपने मूबायल स्क्रीन पर यहां आने के बाद सबसे पहले आपको उपन करना है अपना गूगल और सर्च कर लेनी है अपनी फेहली वेबसाइट इसका नाम है stickpng.com इस पहले वाले वेबसाइट पर आपको किलिक कर देना है और यहां पर सर्च के option पर आप किलिक करके कोई भी PNG सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं जैसे कि मैं सर्च कर लेता हूँ social media आप देख सकते हो friends यहां पर बहुत सारे logos आ चुके हैं बहुत सारे PNGs आ चुके हैं करना है थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आना है और इस डाउनलोड के option पर किलिक कर देना है थोड़ा सा आपको 10 सेकिंड का बेट करना है आप देख सकते हो friends यह डाउनलोड हो चुका है दोस्तों यह सारी PNGs मैं आपको लाश्ट में गैलरी में उपन करके दिखाऊंगा जो भी मैंने डाउनलोड किये हुए हैं अभी आपके सामने तो चलते है अपने अगली website की तरफ दोस्तों PNG डाउनलोड करने की जो दूसरी website है उसका नाम है प्री पींग-i.com तो यह से सर्च कर लेते हैं और प्रीर आपको पहले वाले साइट पर किलिक करना है अब देख सकते हो फ्रेंट्स यहां पर पेहले से भी mail डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों आप देख सकते हो यहां पर पहले से भी आप्शन अवेलेबर आप इन पर प्लि करता हूं औar सर्च कर लेता हूं इस प्येँ चीम को दोस्तों यहां पे प्लोड करने के लिए सिम्पल से आपको एस प्लीडिक करना है कि वर थोड़ा सा नीचे की तरफ करना है आपको यहां पर option दिख रहा होगा free download png का आपको इस पर click कर देना है आप देख सकते हो यहाँ पर png download हो चुका है यह चलते हैं अपने तीसरे website के तरफ google open करके आपको search कर लेना है pngkey.com आपको इस website पर click करना है और फिर यहाँ से कोई भी png search करके आप download कर सकते हैं अब यहाँ पर जैसे कि मुझे car png download करना है तो मैं search कर लेता हूँ car और यहाँ पर different types की car png आ चुके हैं अब यहाँ पर download करने के लिए normally आपको उस png पर click करना है और फिर दो second का wait करना है आप देख सकते हो यहाँ पर download png का option है आपको इस पर click कर देना है निचे के तरफ scroll करना है आपको और इस download transparent image पर click कर देना है और फिर दो second का wait करना है और download png पर click कर देना है आपका png normally download हो जाएगा आप देख सकते हो download हो चुका है यह चलिए दोस्तों अब चौत्थे png website को open करते हैं यह मेरा favorite website है जिससे कि मैं सारे pngs download करता हूं जिसका नाम है cleanpng.com इसे search कर देना है google पर और इस first वाले link पर आपको click करना है यहाँ से आप search करके png download कर सकते हैं चलिए मैं यहाँ से कोई एक png download करके दिखा देता हूं जो भी png आपको download करना है normal से आपको उस पर click करना है screen को थोड़ा सा नीची के तरफ scroll करना है और इस free download पर click कर देना है यह normal से download हो जाएगा देख सकते हैं यह download हो चुका है दोस्तों जो पांचवी png website है उसका नाम है purepng.com चलिए सर्च कर लेते हैं गूगल पर जाके आपको इस वाली website link पर click करना है यहां से आप सर्च करके png डाउनलोड कर सकते हैं यह पर पहले से 31,000 प्लस png अवलेबल है png डाउनलोड करने के लिए normally आपको उस png पर click करना है जो भी आप डाउनलोड करना चाहते हैं और फिर थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आते जाना है आपको थोड़ा और स्क्रॉल करना है नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं यहां पर ग्रीन कलर का आपको बटन मिलेगा जिसमें लिखा होगा फिर डाउनलोड फिर डाउनलोड पर click करने के बाद png का size select कर लेना है जो भी आप रखना चाहते हैं दोस्तों यहां पर free png डाउनलोड करने के लिए आपको अपने email id से register करना होगा जो कि बिल्कुल free है register करने के लिए आपको username अपना enter करना होगा जो भी आप username रखना चाहते हैं और फिर आपना email id एंटर करना है और password एंटर करके उसे confirm करना है और I am not a robot पर click करके इसे verify कर लेना है इतना करने के बाद इस sign up के button पर आपको click कर देना है आपका account register हो गया है अब यहां से आप कोई यह भी PNG डाउनलोड कर सकते हैं जैसे कि यह मैं water PNG आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूं आपको same वही process follow करना है पहले वाला आपको PNG पर click करना है और फिर scroll down करके नीचे आना है फिर डाउनलोड के button पर click करना है और यहां से size इसका select कर देना है चलिए मैं दिखा देता हूं आपको PNG डाउनलोड हो गया है आप देख सकते हो गैलरी ओपन करके दिखा देता हूं आपको सारे PNGs जो भी डाउनलोड किया है दोस्तों आप देख सकते हो जो भी PNGs हमने डाउनलोड की थी वो अपने गैलरी में डाउनलोड हो चुकी है इसका background black है और यह खुद भी black color का PNG है इसलिए यह show नहीं हो रहा ठीक से तो आप देख सकते हो सारे PNGs जो भी डाउनलोड की थी हमने वो डाउनलोड हो चुकी है तो दोस्तों यहीं तक थी यह वीडियो यह वीडियो आपको कैसी लगी comment में लेकर जरूर बताना और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को share जरूर करना दोस्तों इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए इस चैनल को subscribe करके साथ वाली बैल आईगर को जरूर प्रेस करना Thank you for watching this video guys